Welcome to my YouTube channel HSE Crew. इस वीडियो में हम IOSH Managing Safely की लेक्चर सीरीज़ को कंटिन्यू करेंगे और Module 7 Measuring Performance को कम्प्लीटली डिस्कस करेंगे। तो बेसिकली किसी भी एस्पेक्ट ऑफ लाइफ में परफॉर्मेंस को मेजर करना बड़ा इंपॉर्टेंट है। वो आपकी डेली लाइफ रूटीन्स हैं, उनमें अपनी आप परफॉर्मेंस को कैलकुलेट कर रहे हैं। इंडस्ट्रियल लेवल के ऊपर, ऑर्गेनाइजेशन लेवल के ऊपर अपने गोल्स, एम्स, बाकी चीज़ों को मेजर कर लें। इवन आप गाड़ी ड्राइव कर रहे हैं, उसकी आप स्पीड को मेजर कर रहे होते हैं, डायरेक्शंस को मेजर कर रहे होते हैं। तो ये सारी चीज़ें बेसिकली मेजरमेंट्स चल रही होती हैं कि आप थ्रू आउट द डे और on the job site और इन द ऑर्गेनाइजेशन आप मेजरमेंट्स परफॉर्म कर रहे होते हैं। तो परफॉर्मेंस मेजरिंग जो है ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। इससे हम आइडिया लगा सकते हैं कि कहाँ पे लैग है, कहाँ पे प्रॉब्लम्स अराइज हो रही हैं और उनको हम किस तरह से मिटिगेट कर सकते हैं या इम्प्रूव कर सकते हैं। अगर हम ऑर्गेनाइजेशनल लेवल की बात करें तो इन इन शॉर्ट हम ऑर्गेनाइजेशन में हेल्थ एंड सेफ्टी परफॉर्मेंस की बात करेंगे, इंसिडेंट एक्सीडेंट्स को अवॉइड करने की या इंसिडेंट एक्सीडेंट होने के बाद उनकी रीअकरेंस को अवॉइड करने की बात करेंगे परफॉर्मेंस मेजरिंग के कॉन्टेक्स्ट में। तो स्टार्ट करते हैं Module 7 measuring performance. Uh, there is a preliminary note. The main purpose of this IOSH Managing Safely Lecture Series is just to convey the knowledge, nothing more than that. और देखते हैं की learning points, what's performance measuring is all about, performance measuring से क्या मुराद होता है, how do you measure health and safety performance, health and safety performance को किस तरह से मेजर किया जा सकता है, एंड what is auditing और ऑडिटिंग किसे कहा जाता है, ऑडिट्स किस तरह से परफॉर्म किए जाते हैं और ऑडिट के थ्री की एलिमेंट्स क्या होते हैं। तो सबसे पहले स्टार्ट करेंगे what's performance measuring all about, performance measuring से क्या मुराद है। तो सबसे पहले although we may not realize it, we measure performance in all aspects of our life. हम throughout the life span हम डिफरेंट चीज़ों में परफॉर्मेंस मेजर कर रहे होते हैं। जैसा कि एक इंटरव्यू कंडक्ट किया जाता है तो उसमें परफॉर्मेंस मेजर की जाती है, एक फुटबॉल मैच है तो उसमें प्लेयर्स की परफॉर्मेंस मेजर की जा रही होती है। इस तरह से एक न्यूज़पेपर है तो उसमें स्टॉक एक्सचेंज या फाइनेंस अपडेट्स जो हैं उन उनसे हम आ, मतलब कि हमारी स्टॉक एक्सचेंज की जो परफॉर्मेंस है उसको हम मेजर कर कर रहे होते हैं। तो in short throughout the life span हम परफॉर्मेंस मॉनिटरिंग कर रहे होते हैं, मेजरिंग कर रहे होते हैं चीज़ों की, सही है। तो कंटिन्यू करेंगे हम इसी को। To measure the performance in a useful way indicators must be established to answer the questions such as. अब कहता है कि हमें किसी कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिनको हम डायरेक्टली मेजर कर सकते हैं, जैसा कि टेम्परेचर है उसको हम डायरेक्टली मेजर कर लेंगे, विंड स्पीड है उसको हम डायरेक्टली मेजर कर लेंगे, गाड़ी की स्पीड है उसको हम डायरेक्टली मेजर कर लेंगे, वेट है किसी चीज़ का, लेंथ है किसी चीज़ की, उसको हम डायरेक्टली मेजर कर लेंगे। लेकिन कहता है कि कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनको हम डायरेक्टली मेजर नहीं कर सकते, तो उनके लिए हमें क्या करना है, इंडिकेटर्स यूज़ करने। जैसा कि एक कंपनी की हेल्थ एंड सेफ्टी परफॉर्मेंस को मेजर करने के लिए हम कोई स्केल, कोई इक्विपमेंट, कोई मशीन यूज़ नहीं कर सकते। डेफिनेटली हमने कुछ इंडिकेटर्स लेने हैं कि वहाँ पे इंसिडेंट एक्सीडेंट रेट क्या है, वहाँ पे सिक एब्सेंटिज्म रेट क्या है, वहाँ पे एल टी आई रिकॉर्ड जिसे हम लॉस टाइम इंजरी रिकॉर्ड कहते हैं वो क्या है। इन चीज़ों से हम कंपनी का आइडिया लगाएंगे, कंपनी की हेल्थ एंड सेफ्टी परफॉर्मेंस को मेजर करेंगे कि कंपनी अच्छी है या बुरी है, या हेल्थ एंड सेफ्टी में अच्छा परफॉर्म कर रही है या बुरा परफॉर्म कर रही है। तो डेली लाइफ की एग्जाम्पल लेंगे।
इंडिकेटर्स के बारे में, what is going around us, हमारे इर्द गिर्द क्या हो रहा है उसको हमने मेजर करना है। जैसा कि ये गाड़ी एक बंदा ड्राइव कर रहा है, उसके स्पीडोमीटर के ऊपर कुछ डिजिट्स आ रहे हैं, स्पीड शो हो रही है, इसी तरह से फ्यूल टैंक पे कुछ स्पीड शो हो रही है, आरपीएम मीटर पे कुछ आरपीएम शो हो रहे हैं। तो यहाँ से हम बेसिकली परफॉर्मेंस मेजर कर रहे होते हैं कि गाड़ी की परफॉर्मेंस क्या है। इसी तरह से हमारे पास आ जाता है what has happened so far, अभी तक क्या हो सका है हमारे पास। तो ये हमारे पास एक मीटर हाईलाइट हुआ है कि टाइम इतना हो गया है, इसके ऊपर इतने माइल्स इसने जो है वो मतलब टोटल ड्राइव कर लिया है, इतने माइल पर आवर की स्पीड के ऊपर वो जा रहा है। तो ये बता रहा है कि अभी तक क्या हो चुका है। रिएक्टिव इंडिकेटर्स कहते हैं इसको, जो चीज़ें पास में हो चुकी हैं उनके बारे में उनको मेजर करना, रिएक्टिव मॉनिटरिंग भी इसको कहते हैं। इस तरह से what might we need to respond, अब फर्दर हमें किस चीज़ को रिस्पॉन्ड करना है, कोई आगे क्या चीज़ आ रही है उसको रिस्पॉन्ड करना है। तो ये मैप हमें शो कर रहा है कि एक आगे टर्न आ रहा है उसको हमने रिस्पॉन्ड करना है। तो ये भी हम मेजरमेंट कर रहे होते हैं कि इतना दूर टर्न रह गया, इतनी जगह पे आपके हमने टर्न कर लेना है। ये डेली लाइफ की एक एग्जांपल हमें बताई गई, आगे जाके हम एक्टिव मॉनिटरिंग रिएक्टिव मॉनिटरिंग के बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो नेक्स्ट आ जाता है measurement that gives us information on the outcomes of our previous actions is called reactive indicators. ऐसी मेजरमेंट्स जो हमें हमारे पास्ट की परफॉर्मेंस के बारे में बताती है, इसे हम रिएक्टिव इंडिकेटर्स कहते हैं। जैसा कि कंपनी में कितने एक्सीडेंट्स हुए हैं पिछले साल में, कंपनी में कितनी हैंड इंजरीज हुई हैं पिछले साल में, कंपनी में कितने लोग सिक एब्सेंटिज्म के ऊपर गए हैं, सिक लीव्स ली है कितने बंदे, कितने बंदे बीमार हुए हैं। तो ये सारी हमारे पास रिएक्टिव इंडिकेटर्स या रिएक्टिव मॉनिटरिंग आ जाती है। इसी तरह से measurement of how the current situation could impact the future performance is known as proactive indicators. हम फ्यूचर के लिए जो चीज़ें देखते हैं, मतलब हैजर्ड्स को आइडेंटिफाई करना है, इंस्पेक्शंस करनी है, ऑडिट करनी है, सेफ्टी सैम्पलिंग करनी है, हमने आइडिया लेना है कि ये हैजर्ड्स हैं, इनसे ये नुकसान हो सकता है, अभी एक्सीडेंट नहीं हुआ, उनसे पहले ही हम वो इंडिकेटर से चीज़ों को हाईलाइट करके उनको करेक्ट कर लें, इसको हम कहते हैं प्रोएक्टिव इंडिकेटर्स, के हम चीज़ों को इंसिडेंट एक्सीडेंट होने से पहले ही करेक्ट कर लें, इसे एक्टिव मॉनिटरिंग भी कहते हैं या प्रोएक्टिव इंडिकेटर्स भी कहते हैं। तो दो चीज़ें बेसिकली, इंसिडेंट एक्सीडेंट से पहले की जो चीज़ है, मतलब कि होने से पहले हम अगर उसको असेस कर लेते हैं तो इसे एक्टिव मॉनिटरिंग कहते हैं, और इंसिडेंट एक्सीडेंट होने के बाद हम उसकी इन्वेस्टिगेशन करते हैं, रिपोर्ट बनाते हैं, उसकी root causes, underlying causes, immediate causes को फाइंड आउट करते हैं, वर्कर्स को कम्युनिकेट करते हैं ताकि रीअकरेंस ऑफ एक्सीडेंट ना हो, इसे हम रिएक्टिव मॉनिटरिंग कहते हैं। या ऐसे स्टैटिक्स जिनमें हमें ये पता चले कि पास में ये इवेंट हो चुके हैं, इससे कंपनी की परफॉर्मेंस को जब हम असेस करेंगे उसे हम रिएक्टिव मॉनिटरिंग कहेंगे। और जो फ्यूचर में हम इंस्पेक्शंस करते हैं, ऑडिट्स करते हैं, सेफ्टी सैम्पलिंग करते हैं, सेफ्टी टूर्स करते हैं, इनसे जो हमें इन्फॉर्मेशन मिलती है इसे हम प्रो एक्टिव इंडिकेटर्स कहते हैं। तो नेक्स्ट स्लाइड पे चलेंगे, लर्निंग आउटकम टू को स्टार्ट करेंगे। How do you measure health and safety performance, health and safety performance को किस तरह से मेजर किया जा सकता है। तो स्टार्ट करेंगे, एक कंपनी है जहां पे हमने हेल्थ एंड सेफ्टी परफॉर्मेंस को मेजर करना है, तो डेफिनेटली हम ऑब्जर्वेशंस करेंगे, हम सेफ्टी एक सेफ्टी इंस्पेक्शन करेंगे, विजिट करेंगे और ऑब्जर्वेशंस लेंगे। इन ऑब्जर्वेशन से हम हेल्थ एंड सेफ्टी परफॉर्मेंस को मेजर करेंगे। फॉर एग्जांपल that Reactive measurement focus on collecting information on outputs of your health and safety management system. Previously जो इवेंट्स हो चुके हैं, प्रीवियसली जो इंसिडेंट्स एक्सीडेंट्स हो चुके हैं, प्रीवियसली जो हमारे पास मतलब कि ऑलरेडी आउटपुट्स आ चुकी हैं, उनको एनालाइज करने को हम क्या कहते हैं, रिएक्टिव मेजरमेंट्स कहते हैं, रिएक्टिव मॉनिटरिंग कहते हैं। जैसा कि एक आ, मतलब ये किचन किचन एरिया है, एक रेस्टोरेंट का मतलब कि एक सिनेरियो है जिसमें किचन एरिया है। तो अब किचन एरिया में ऑलरेडी जो चीज़ें चल रही हैं उनको हम देखेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल एक बंदे ने एक हॉट पैन को विदाउट ग्लव्स उसने पकड़ा है, that is an observation. हमें चलता है कि ये रिएक्टिव मॉनिटरिंग थी, उसने एक सेफ प्रोसीजर को फॉलो नहीं किया, पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट को यूज़ नहीं किया और उसका हाथ जल गया या हाथ जल सकता था प्रीवियसली, अगर उसका हाथ जल गया तो वो रिएक्टिव मॉनिटरिंग में आ जाएगा। फिर उसके बाद सेवरल, अब उसने ऐसा क्यों किया, तो रिएक्टिव जी हम ये भी देखेंगे कि उसकी रूट कॉज क्या थी। बहुत ज़्यादा ऑर्डर्स लगे हुए थे, वर्कलोड उसके ऊपर बहुत ज़्यादा था, वर्क प्रेशर उसके ऊपर बहुत ज़्यादा था, सो that's why जल्दी में उसने गर्म पैन को पकड़ लिया, वो एक इंसिडेंट को एक्सपोज हो गया। नेक्स्ट हमारे पास आ जाएगा you can see reactive data calculate injury incident rate. बड़ा इंपॉर्टेंट फार्मूला है, सेवरल टाइम इंटरव्यूज में भी पूछा जाता है। The number of reportable injuries per one lakh employees को हम बेसिकली क्या कहते हैं, इंजरी इंसिडेंट रेट कहते हैं, इंसिडेंस रेट बोलते हैं। अब इसका फॉर्मूला अगर हम डायरेक्टली देखेंगे तो number of reportable injuries in a given time period, one year के टाइम पीरियड में कितनी इंजरीज हुई हैं, फर्स्ट एड इंजरी से ऊपर की जितनी भी इंजरीज होती हैं उनको हम रिपोर्टेबल इंजरीज कहते हैं, divided by average number of employees during that time period, कितने लोग उस टाइम में usually average number of employees कितने काम कर रहे थे, मल्टीप्लाई बाई वन लाख कर देंगे तो हमारे पास इंजरी इंसिडेंस रेट आ जाएगा। एक एग्जांपल से देख लेते हैं, हमारे पास टू रिपोर्टेबल इंजरीज हुई हैं जिसमें एक बंदे ने वो गर्म पैन को पकड़ लिया था और एक बंदा स्किड होकर गिर गया था। 500 टोटल इंप्लॉइज थे, तो फॉर्मूला में हम इसकी वैल्यूज पुट करेंगे, two divided by 500 multiply by one lakh, तो हमारे पास आंसर आ गया 400 रिपोर्टेबल जो इंजरी इंसिडेंस रेट आ गया हमारे पास पर थाउजेंड एम्प्लॉइज। हम इंजरी इंसिडेंस रेट कैलकुलेट क्यों करते हैं, ताकि हम इसको कंपेयर कर सकें अदर ब्रांचेज के साथ और अदर सेम बिजनेसेस के साथ हम मेजर कर सकें। तो हम देखेंगे कि जनाब once it is calculated you will be able to compare your injury incidence rate with other rates of your industry or measure your performance। हम अपनी परफॉर्मेंस को मेजर कर सकते हैं, अदर सिमिलर इंडस्ट्रीज के साथ कंपेयर कर सकते हैं और other branches of same industry के साथ हम कंपेयर कर सकते हैं। जैसा कि हमें पता चला कि अदर ब्रांचेज के साथ एक का इंजरी इंसिडेंस रेट 668 है, इस तरह से 171 है, 235 है। तो हमें पता चला कि हम थर्ड नंबर पे लाए करते हैं, मतलब कि जो वेरी सेफ साइट है उसके ऊपर थ्री टू थर्टी फाइव हमारे पास इंजरी इंसिडेंस रेट है और जिसके ऊपर बहुत ज़्यादा इंजरी इंसिडेंस रेट है that is six sixty eight, तो हायर इंजरी इंसिडेंस रेट है। इसी तरह से हम ये इंजरी इंसिडेंस रेट को लीगल रिक्वायरमेंट्स के साथ भी कंपेयर कर सकते हैं।
ओवरऑल जो हमारे पास इंजरी इंसिडेंट रेट आया कंपनी का दैट इज़ 368, और इस जो पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन या ब्रांच का हमने कैलकुलेट किया था उसका इससे भी ज़्यादा इंजरी इंसिडेंट्स रेट है। तो नेशनली इंडस्ट्री रेट जो नेशनल इंडस्ट्री रेट है, मतलब कि हम इसको लेजिस्लेशन के साथ भी कंपेयर कर सकते हैं। नेशनल जो इंडस्ट्री रेट है वो 258 है, लेकिन हमारी ऑर्गेनाइजेशन का एज आ होल इससे बहुत ज़्यादा इंजरी इंसिडेंस रेट है। इसका मतलब हमें फर्दर कंट्रोल मेजर्स लेने हैं ताकि हम फर्दर इंजरीज और एक्सीडेंट्स को प्रिवेंट कर सकें। नेक्स्ट हम चलेंगे fatal injury incidence rate of the employee for some industries. कुछ इंडस्ट्रीज के लिए injury fatal injuries incidence rate mention है, जिसमें एग्रीकल्चर का 8.8 है। इस तरह से हमारे पास जो यूटिलिटी सप्लाई इंडस्ट्री है 3.6 है, मैन्युफैक्चरिंग का 1.2 है, कंस्ट्रक्शन का 3.2 है, सर्विसेज का 0.3 है, नेशनल इंसिडेंस रेट 0.7 है। तो इनके साथ हम कंपेयर कर सकते हैं अगर हम सिमिलर इंडस्ट्री में बिजनेस कर रहे हैं तो। नेक्स्ट हमारे पास आ जाएगा नॉन फैटल इंजरीज का रेट मेंशन है यहाँ पे कि ऐसी इंजरीज जो कि नॉन फैटल इंजरीज हैं, आ, मतलब कि किसी को कट लग गया, ब्रूजेज लग गई, तो उसके इंजरी इंसिडेंस रेट भी मेंशन है और नेशनल इंसिडेंट रेट क्या है 481.8। तो यहाँ से हमें आइडिया मिलता है कि हम परफॉर्मेंस को मेजर कर सकते हैं, current with in the organisation हम कंपेयर कर सकते हैं और with legislation external to the organisation भी हम अपनी परफॉर्मेंस को कंपेयर कर सकते हैं। नेक्स्ट हम चलेंगे, कंटिन्यू करेंगे हम आ, इस अपनी स्लाइड्स को। What are the limitations of only measuring accidents, incidents, ill health reports. सिर्फ incidents, accidents, ill health reports को मेजर करने की लिमिटेशंस बेसिकली क्या है? तो देखें, जब एक नुकसान हो गया तो उसको मेजर करके हम उसको करेक्ट नहीं कर सकते, लेकिन रीअकरेंस को प्रिवेंट कर सकते हैं। ऑन द अदर हैंड अगर हम एक्टिव मॉनिटरिंग पे जाएंगे तो हम इंसिडेंट एक्सीडेंट से पहले ही चीज़ों को आइडेंटिफाई कर लेंगे, रेक्टिफाई कर लेंगे और इंसिडेंट एक्सीडेंट प्रिवेंशन की तरफ जाएंगे, जो कि एक ज़्यादा अच्छा और सूटेबल सोल्यूशन है। नेक्स्ट हम जाएंगे proactive measures provides information on how health and safety is being managed before undesired event occur. हम इंस्पेक्शन करें, हम सेफ्टी टूर करें, सेफ्टी सैम्पलिंग करें, हम आ, मतलब कि ऑडिट कंडक्ट करें और आइडिया लें कि हेल्थ एंड सेफ्टी की परफॉर्मेंस कैसी है। अगर तो पुअर परफॉर्मेंस है, हमें फर्दर कंट्रोल मेजर्स इंप्लीमेंट करवाने हैं, चीज़ों को ठीक करना है ताकि हम इंसिडेंट एक्सीडेंट से बच सकें। नेक्स्ट हम चाहेंगे you will need to look at the inputs that contribute to the health and safety management. आप किन चीज़ों को देख सकते हैं? Quality of work environment and equipment को देख सकते हैं कि वर्किंग इन्वायरमेंट सेफ है कि नहीं है, जो इक्विपमेंट यूज़ कर रहे हैं वो प्रॉपरली मेंटेन है, उनसे कोई हैजर्ड तो नहीं है, प्रॉपर मतलब कि अच्छी वर्किंग कंडीशन में वो है कि नहीं है, या किसी एक्सीडेंट या इंसिडेंट का बायस तो नहीं बन सकते फ्यूचर में। उसके साथ हम देखेंगे कि effectiveness of system and procedures, जो सेफ सिस्टम ऑफ वर्क या वर्किंग प्रोसीजर्स हैं वो कितने अच्छे बने हुए हैं और उनको कितना अच्छे से फॉलो किया जा रहा है। ये भी एक एक्टिव अप्रोच है कि हम पहले से देख लें कि वर्कर्स अगर सेफ सिस्टम ऑफ वर्क को फॉलो नहीं कर रहे तो हम उनकी सुपरविजन करें, उनके ऊपर थोड़ी स्ट्रिक्टनेस लेकर आएँ, रादर देन एक्सीडेंट होने के बाद हम चीज़ों को आइडेंटिफाई करें। तो इस आ, हमारे पास एक्टिव मॉनिटरिंग में हम देखते हैं कि प्रोसीजर्स कैसे हैं और उनको फॉलो किया जा रहा है कि नहीं किया जा रहा। नेक्स्ट आ जाएगा behaviours and ability of the people.
हम competence of the worker check करेंगे, उनके बिहेवियर्स मतलब टुवर्ड हेल्थ एंड सेफ्टी उनके पॉजिटिव बिहेवियर्स हैं या नेगेटिव बिहेवियर्स हैं, इनको आइडेंटिफाई करेंगे। अगर कोई लैग फाउंड हो रहा है तो उनकी ट्रेनिंग करवाएंगे, काउंसलिंग करवाएंगे, कम्युनिकेशन करेंगे, चीज़ों को रेक्टिफाई करने की ट्राई करेंगे ताकि इंसिडेंट एक्सीडेंट्स को प्रिवेंट किया जा सके। नेक्स्ट हम चलेंगे, for example if you intended to carry out inspection once a week, you can proactively measure how many you can actually perform. आपको पता चल सकता है कि आप वीकली अगर एक इंस्पेक्शन करते हैं, मंथली आपने टोटल चार इंस्पेक्शन करनी है, और अगर आप ऑन वन ईयर के आप बात करेंगे तो 36 इंस्पेक्शन करेंगे। जब आप फ्रीक्वेंट इंस्पेक्शन करेंगे तो फ्रीक्वेंट इश्यूज को आप हाईलाइट कर सकेंगे, आप मेजर कर सकेंगे कि प्रीवियसली लास्ट इंस्पेक्शन में ये चीज़ गलत थी, अब करेक्ट हुई है कि नहीं। अगर नहीं हुई तो आप फर्दर उसके ऊपर इंफेसाइज करेंगे कि अभी ये अभी भी ये सही नहीं हुई तो ये एक्सीडेंट की तरफ लेके जा सकती है। तो इस तरह से आप हेल्थ एंड सेफ्टी को मैनेज कर सकते हैं, आप वर्कर वेल बीइंग को, वर्कर सेफ्टी को मैनेज कर सकते हैं, पॉजिटिव हेल्थ एंड सेफ्टी को प्रमोट कर सकते हैं, हेल्थ एंड सेफ्टी कल्चर को इंप्रूव कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारे पास अगेन हम उसी एग्जांपल को कंटिन्यू करेंगे। What are the some indicators that could be used proactively to measure health and safety performance. Health and safety performance को मेजर करने के लिए हम कौन कौन से इंडिकेटर्स यूज कर सकते हैं, मतलब प्रोएक्टिवली जिनको यूज करना है, हम इंस्पेक्शन कर सकते हैं। सेफ्टी सैम्पलिंग, सेफ्टी सैम्पलिंग क्या होती है कि अगर बहुत ज़्यादा सेम ही लिफ्ट्स हैं आपके पास, आप दस लिफ्ट्स को चेक कर लें हंड्रेड लिफ्ट्स में से, तो आपको आइडिया हो जाएगा कि सारी लिफ्ट्स ठीक है। वॉक थ्रू कर सकते हैं, ऑडिटिंग कर सकते हैं, ये सारे प्रोएक्टिव टेक्निक्स हैं in order to identify the hazards and risks before happening of accident. Next slide पे चलेंगे। Remember there is no one size fit all when it comes to proactive uh, indicators. Find out what works best in your organization. आपने देखना है कि आपने इंस्पेक्शन करनी है, आपने ऑडिट करने हैं, आपने सेफ्टी सैम्पलिंग करनी है, आपने सेफ्टी टूर्स करने हैं, ये सारे प्रोएक्टिव मेजर्स हैं। लेकिन हर कंपनी में सारे सेम यूज़ नहीं होंगे। आपकी छोटी कंपनी है तो आप जस्ट इंस्पेक्शन से काम चला सकते हैं, बड़ी कंपनी है तो वहाँ भी ईयरली ऑडिट होने चाहिए, क्वार्टरली ऑडिट होने चाहिए, प्रॉपर इंस्पेक्शन होनी चाहिए, टेलर्ड चेकलिस्ट यूज करनी चाहिए इंस्पेक्शन के लिए। तो हर कंपनी के लिए ये क्राइटेरिया डिफरेंट है। नेक्स्ट हम चलेंगे, a range of people will be interested in this information both internally and externally. अब कहता है कि जो आप प्रोएक्टिव मॉनिटरिंग करेंगे ना, इसको इंटरनली भी रिपोर्ट करना है और एक्सटर्नली भी रिपोर्ट करना है। बोथ पार्टीज जो है इसके लिए इंटरेस्टेड है। अब कौन कौन सी पार्टीज, जैसा कि सीनियर मैनेजमेंट को इंस्पेक्शन रिपोर्ट्स के बारे में पता होना चाहिए, जो आप प्रोएक्टिव मॉनिटरिंग कर रहे हैं या एक्टिव मॉनिटरिंग कर रहे हैं, सीनियर मैनेजमेंट को आप कम्युनिकेट करेंगे, लाइन मैनेजर्स को आप कम्युनिकेट करेंगे, इंप्लॉइज वर्कर्स को आप कम्युनिकेट करेंगे जो भी फाइंडिंग्स आएंगी इंस्पेक्शंस की। Safety employees are representative, usually वही ये इंस्पेक्शन कंडक्ट कर रहे होते हैं, इनको भी इंफॉर्मेशन होगी। स्टेक होल्डर या शेयर होल्डर्स जो है उनको आप ये इन्फॉर्मेशन देंगे। तो ये बेसिकली सारी इन्फॉर्मेशन जो है बेसिकली ये इंटरनली टू द ऑर्गेनाइजेशन ये सारे जो हमारे पास आ, मतलब पॉइंट्स आए हैं ये सारे इंटरनल टू द ऑर्गेनाइजेशन है, इनको हम इंफॉर्मेशन देंगे। अब हम बात करेंगे एक्सटर्नली हमने किन किन को रिपोर्ट करनी है। इंस्पेक्शंस अगर हम कंडक्ट कर रहे हैं या रिएक्टिव मॉनिटरिंग हम कंडक्ट कर रहे हैं तो इन्फोर्समेंट बॉडीज़ को हम इन्फॉर्मेशन देंगे, इंश्योरेंस कंपनीज को ताकि हम इंश्योरेंस क्लेम ले सकें अगर कोई एक्सीडेंट हुआ है तो। इसके साथ क्लाइंट्स को हम बताएंगे, इसी तरह से हम पब्लिक को बताएंगे, साथ में शेयर होल्डर्स को हम ये इन्फॉर्मेशन देंगे। तो ये हमारे पास क्या आ जाती है, एक्सटर्नल टू द ऑर्गेनाइजेशन हमने किन को ये इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करनी है। नेक्स्ट हम चलेंगे, जो सेफ्टी पिरामिड है वो कहता है कि अगर नियर मिसेज हो रही है उनको हम इग्नोर कर रहे हैं, तो अगर 600 नियर मिसेज हो रही है तो उनमें 30 प्रॉपर्टी डैमेज एक्सीडेंट होना स्टार्ट हो जाएंगे, 10 सीरियस एक्सीडेंट होना स्टार्ट हो जाएंगे और एक ऐसा एक्सीडेंट होगा जिसमें किसी वर्कर की डेथ हो जाएगी। इसका मतलब यह है कि हमने एक एक्सीडेंट को भी इन्वेस्टिगेट करना है, एक नियर मिस को भी इन्वेस्टिगेट करना है, एक्सीडेंट को भी कंट्रोल करना है और नियर मिसेस को भी कंट्रोल करना है ताकि हम सेफ वर्किंग इन्वायरमेंट जो है उसको मेंटेन कर सके। नेक्स्ट हम चलेंगे, दी आइसबर्ग प्रिंसिपल है, जो ये कहता है कि अगर किसी कंपनी को लगता है कि इंश्योरेंस उस कंपनी के फाइनेंशियल लॉसेज को कम कर देगी तो ऐसा नहीं है। अगर एक डॉलर एक पाउंड की आपकी इंश्योरेंस है तो उसके अगेंस्ट आठ डॉलर ऐसी कॉस्ट होगी जो इनडायरेक्टली या डायरेक्टली कंपनी को इफेक्ट कर रही होगी। तो इंश्योरेंस आपको छोटा लॉस आपका रिकवर करती है, लेकिन बहुत बड़ा पार्ट जो है वो उसका अनअटेंडेड चला जाता है, वो इंश्योरेंस में कवर नहीं होता। नेक्स्ट हम चलेंगे what is auditing. Last part है हमारे पास, ऑडिटिंग बेसिकली किसे कहते हैं। तो ऑडिट क्या होता है? A critical, objective and independent review of health and safety management system is called audit. यहां पे लिखा हुआ है auditing aims to find out evidences of whether the current management system complies with organizational policies and objectives. हम ये देखेंगे कि बेसिकली ऑडिट होता ही health and safety management system का है। ऑडिट में हम basically health and safety management system की इफेक्टिवनेस को चेक करते हैं, जबकि इंस्पेक्शंस में हम physical reality of the work place को चेक करते हैं। नेक्स्ट हम चलेंगे ऑडिट्स को डिस्कस करेंगे। बेसिकली दो टाइप्स के ऑडिट्स होते हैं, internal audits and external audits. Internal audit, an internal audit is performed by the staff within the organization in order to evaluate the effectiveness of current system. Current system की इफेक्टिवनेस को फाइंड आउट करने के लिए इंटरनली स्टाफ के अपने बंदे ही ऑडिट कंडक्ट करते हैं और बेसिकली ये एक्सटर्नल ऑडिट की प्रिपरेशन में भी किए जाते हैं ताकि हम तब एक्सटर्नल ऑडिट को कॉल करें जब हमारे पास इनफ हम प्रिपेयर हो जाएं एक्सटर्नल ऑडिट के लिए। Next one is external audit. An external audit is undertaken by third party to provide an independent view, usually for interests of other stakeholders. Basically external audit में एक्सटर्नली एक ऑडिटर आता है जो कि थर्ड पार्टी से आता है और वो एवेल्युएट करता है। बेसिकली कुछ क्लाइंट भी ऑडिट करवाते हैं या फिर हमारे स्टेटूटरी रिक्वायरमेंट्स होती हैं या फिर कोई एक्रेडिटेशन एक्वायर करनी है, जैसे कि 9001 क्वालिटी मैनेजमेंट सिस्टम है, 14001 इन्वायरमेंटल मैनेजमेंट सिस्टम है, 45001 occupational health and safety management system है। तो इनको अक्वायर करने के लिए भी हमें एक्सटर्नल ऑडिट्स जो है वो करवाना पड़ते हैं।
सो नेक्स्ट आ जाता है audit typically use three types of evidences. Audit में तीन चीज़ें चेक की जाती हैं। फर्स्ट वन इज डॉक्यूमेंटेशन, सारे डॉक्यूमेंट रिकॉर्ड्स चेक किए जाते हैं जिसमें हमारे पास एल टी आई रिकॉर्ड्स आ जाते हैं, इंसिडेंट एक्सीडेंट रिकॉर्ड्स आ जाते हैं, सिक एब्सेंटिज्म रिकॉर्ड्स आ जाते हैं, health and safety policy of the company, मतलब जितनी भी डॉक्यूमेंटेशन है वो इसमें चेक की जाती है। Second thing, second point is interviews of the worker. Workers के इंटरव्यू किए जाते हैं, पता किया जाता है कि उनको हेल्थ एंड सेफ्टी के बारे में इंफॉर्मेशन है या नहीं है। इसे इंटरव्यू, इंटरव्यू से इंफॉर्मेशन कलेक्ट की जाती है ऑडिट्स के लिए। And third one is observation. Site को विजिट करने के बाद वर्कर्स की अनसेफ एक्ट, अनसेफ कंडीशंस की ऑब्जर्वेशन की जाती हैं, वर्कर की बिहेवियर सेफ्टी की जो है ऑब्जर्वेशन ली जाती हैं और इनको भी ऑडिट की इंफॉर्मेशन में, इनपुट्स में इंक्लूड किया जाता है। नेक्स्ट आ जाएगा as a manager you along with senior management may be involved in proceeding an action plan to deal with audit findings. तो सीनियर मैनेजमेंट को ऑडिट फाइंडिंग्स जो है वो कम्युनिकेट की जाती हैं, एक एक्शन प्लान बनाया जाता है क्योंकि जो भी एनसीज हैं, नॉन कंप्लाइंसेज हाईलाइट हुई हैं ऑडिट में, उनको रेक्टिफाई किया जा सके। नेक्स्ट हमारे पास आता है getting it right. Reactive indicators measures your outputs easily gathered but have limitations. Reactive monitoring easy है, रिएक्टिव मॉनिटरिंग में चीज़ों को आइडेंटिफाई करना आसान है, बट इसकी लिमिटेशंस ये हैं कि नुकसान ऑलरेडी हो चुका होता है। But on the other hand proactive indicators measures your inputs, definitely उससे हम इनपुट्स को मेजर कर सकते हैं। पावरफुल टूल है हमारे पास and can provide the warnings. एक पावरफुल टूल है हमारे पास प्रोएक्टिव इंडिकेटर्स, हमें पता चल सकता है कि किस चीज़ से एक्सीडेंट हो सकता है, उसको हम करेक्ट कर लें ताकि इंसिडेंट एक्सीडेंट से पहले ही हम चीज़ों को रेक्टिफाई कर लें, सॉर्ट आउट कर लें। Next one is audit provide a check on whether your system are effective और not. Simple is that audit से हम health and safety management system को एवेल्युएट करते हैं कि ये इफेक्टिव है या इफेक्टिव नहीं है। तो यहाँ पे हमारा Module 7 जो है वो कंप्लीट होता है। हमारे all 7 modules of IOSH Managing Safely यहाँ पे कंप्लीट होते हैं। तो की लर्निंग आउटकम्स जो हमने पढ़े हैं, what are the performance measurements is all about, how does the measure health and safety performance को किस तरह से मेजर किया जाता है, एंड व्हाट इज ऑडिटिंग, इनको हमने डिटेल में डिस्कस किया है। So thank you very much for watching this video. If you found this content helpful, if this IOSH Managing Safely helps you, series helps you to get the knowledge relevant to the IOSH for the preparation of IOSH and in order to get the understanding of IOSH course, so do comment on the video and also subscribe to the channel. Thank you very much once again. Stay tuned for upcoming videos.